हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम बात करेंगे कि pregnancy ka pehla mahina, इस टाइम आपको क्या-क्या संकेत मिलेंगे, क्या-क्या लक्षण नजर आ सकते हैं, डाइट और आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। तो प्रेग्नेंट होना माँ और पिता दोनों के लिए बहुत ही खास समय होता है। यह समय एक महिला के जीवन को पूरी तरह बदल देता है। जब आप प्रेग्नेंट होती हैं तब कई तरह के अनुभव आपको होने लगते हैं, जैसे कि आपके पीरियड्स न आना। जैसे ही आप प्रेग्नेंट होती हैं वैसे ही आपके शरीर में प्रोजेस्टेरोन नाम का हार्मोन निकलना शुरू हो जाता है। यही हार्मोन आपके मासिक धर्म को रोकने के लिए जिम्मेदार होता है। दूसरा, आपके स्पॉटिंग होना, यानी पहले महीने में आपको हल्की ब्लीडिंग होना या हल्के धब्बे लगना सामान्य माना जाता है। तीसरा, आपके ब्रेस्ट में बदलाव आना, जैसे कि उनका साइज बढ़ जाना, छूने पर दर्द होना, निप्पल के आसपास के घेरे का गहरा रंग हो जाना, साथ ही ब्रेस्ट पर नसें दिखाई देने लग सकती हैं आपको। चौथा, आपके स्वभाव में बदलाव आ सकता है। आपके शरीर में हार्मोन्स चेंजेस की वजह से आपके मूड में फास्ट चेंजेस आ सकते हैं, जैसे कि एक पल में आप खुश और अगले पल में आप नाराज या निराश हो जाना, बिना बात के आपको चिड़चिड़ापन होना। पांचवा, आपको बार-बार पेशाब आने लग जाता है। छठा, आप खुद को बहुत ज़्यादा थका हुआ महसूस कर सकते हैं और इस कारण आपको असुविधा या अनिद्रा भी हो सकती है। सातवां, खाने की आदतों में बदलाव आ जाना। इस टाइम आपको कुछ ऐसी चीज़ें भी खाने का मन कर सकता है जो आप पहले कभी नहीं खाते हैं, या फिर जैसे आपको खट्टा खाना या मीठे के लिए भी आप, आप मांग सकते हो या आपका मन कर सकता है। इस टाइम खास तौर पर आप वो चीज़ें खा सकते हैं जो आपको कभी पहले पसंद ही नहीं थी। आठवां, कि आपको मॉर्निंग सिकनेस हो सकते हैं। कई लेडीज़ को pregnancy के पहले महीने से ही मतली या उल्टी होना हो सकता है। वैसे ये ज़रूरी नहीं कि हर लेडीज़ को ये प्रॉब्लम हो, कुछ लेडीज़ को ऐसी प्रॉब्लम्स नज़र आ सकती हैं। आपको एसिड रिफ्लक्स की वजह से सीने में जलन होना हो सकता है और आपकी सूंघने की क्षमता में वृद्धि नजर आ सकते हैं और आपको अनियमित मल त्यागना यानी आपको बार-बार लेटरिन जाना पड़ सकता है। साथ ही आपको चक्कर आना, कमर दर्द होने लग, लग सकता है, आपको ज़्यादा भूख लगना, सर दर्द रहना, खुद को थोड़ा सा मोटा महसूस करना यानी आपको थोड़ा सा आप मोटापा फील कर सकते हो, आपको घबराहट होना, कब्ज होना आपको हो सकता है। इस समय आप ध्यान रखें कि आप भी भीड़ भाड़ वाली जगह में जाने से बचें, आप गड्ढे वाली जगहों पर गाड़ी पे बैठने या ड्राइविंग करने से बचें, प्रदूषण और रेडिएशन वाली जगह जाने से बचें। स्टार्टिंग के तीन महीनों में बच्चे के अंग बनना शुरू कर देते हैं। ऐसे में आपको खान पान का पूरा ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि उस, उस टाइम आप प्रोटीन, कैल्शियम और आयरन की चीज़ें आप ज़्यादा लें। उनके लिए आप खाने में दाल, सोयाबीन, दूध, दही, पालक, गुड़, अनार, चना, मुरमुरे, फ्रूट्स और हरी सब्जियां ले सकते हो। शरीर में आपको पानी की और खून की कमी बिल्कुल नहीं होने देना चाहिए, क्योंकि डिलीवरी के टाइम खून की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और बच्चा भी पूरी तरह फ्लूइड में रहता है, तो आप समय-समय पर बार-बार लिक्विड लेते रहें। इस समय आपको शराब और सिगरेट से बिल्कुल दूर रहना चाहिए।
आप उस समय आप एक्सरसाइज करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आप किताबें पढ़ें, खुश रहें, म्यूजिक सुनें और आपको बाहर की चीज़ें खाने से बचना है। आप इस दौरान हाथ टब और साना बाथ को बिल्कुल यूज़ ना करें। आप रेस्ट करें। समय समय पर आप haemoglobin, calcium, blood sugar, urine वगैरह की आप जांच करवाएं। अगर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होते हैं तो सामान्य तौर पर डॉक्टर्स तीन महीने में एक बार आपको अल्ट्रासाउंड करवाने की कहते हैं। और अगर आपको कभी मिर्गी, हाइपोथायराइड और थैलीसीमिया की शिकायत रही है तो उसकी भी आपको वो जांच करवाने की कह सकते हैं। शुरुआत के दिनों में तीन महीने में आपको मंथली चेकअप होता है और कोई परेशानी होने पर आपको पंद्रह दिन में जांच की जा सकती है। यानी कि फर्स्ट के तीन महीनों में आपको महीने में एक बार चेकअप कराना रहता है। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आपको पंद्रह दिन में एक बार आपको चेक करा लेना रहता है। बच्चे के अट्ठाईस हफ्ते का होने पर हफ्ते में एक बार चेकअप जरूरी है। ध्यान रखें कि आप भारी वजन ना उठाएं, ज़्यादा डांस ना करें, सीढ़ियाँ नहीं कूदें, हील्स ना पहने, रस्सी कूदना, ज़्यादा ड्राइविंग आपको नहीं करना है और अनानास और कच्चा पपीता आपको नहीं खाना है और ज़्यादा झुकने से भी आपको बचना है या किसी भी तरह की कोई समस्या आने पर आप जल्द अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे pregnancy के पहले महीने के कुछ संकेत, लक्षण और उनकी कुछ सावधानियां। और हो सकता है इन सभी चीज़ों के अलावा भी कुछ लोगों को अलग-अलग कॉम्प्लिकेशन या किसी अलग चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है, तो आप ऐसे में अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो उसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thankyou.